Hello students, welcome to my channel. कैसी है मेरी आर्मी? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एरिया रिलेटेड टू सर्कल का एक क्वेश्चन जो कि मैथ के स्टैंडर्ड सैम्पल पेपर का ही पार्ट है और करेंगे हम इसको बहुत ही ईजी वे से। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले देखेंगे क्वेश्चन में क्या गिवन है। In the given figure below A B C D is a square. तो यहाँ पे हम हाईलाइट कर लेते हैं जो जो चीज़ें हमें दी हैं। With E F G H as mid point of the sides, और ये आपको सारे मिड पॉइंट दिए हैं। तो चलिए एक चीज़ तो पहले नोट कर लो, ये वाला हमारा साइड फोर्टीन दी हुई है और यहाँ पर मिड पॉइंट होने की वजह से ये हो जाएगा सेवन, ऊपर वाला भी हो जाएगा seven. The area of shaded portion, हमें एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन निकालना है। अब आप इसमें ऐसे करोगे कि पहले स्क्वायर का एरिया निकालो, फिर सेमी सर्कल का निकालो, क्वाड्रेंट निकालो, माइनस करो, फिर आंसर। लेकिन मेरा ट्रिक देखिए कैसा है। मैं यहाँ से मिड में एक लाइन लगाऊंगी और ये वाला जो एक पार्ट है और ये वाला एक जो पार्ट है, ये जो दो पार्ट्स हैं इसको मैं यहाँ फिल कर दूँगी इस जगह पे। एक इधर हो गया पार्ट फिल हमारा, दूसरा इस साइड में पूरा फिल हो गया। और यहाँ से आपके पास में जो फिगर बन रही है, तो ये मेरे पास में पूरा रेक्टेंगुलर पार्ट हो गया जो कि शेडेड है, क्योंकि मैंने ये दो पार्ट यहाँ ऊपर शिफ्ट कर लिए हैं। तो ये पूरा शेडेड पार्ट है, समझ लीजिए ऐसे करके। तो ये क्या बन रहा है, एक रेक्टेंगल बन रहा है। और उसका फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ। मेरे पास में लेंथ कितनी है, ये वाली, अगर नीचे वाली साइड फोर्टीन है तो ये भी तो फोर्टीन ही है, फोर्टीन मल्टीप्लाई, और मेरा ब्रेथ यहाँ पे मैंने अभी निकाला था सेवन, तो ये आंसर मेरा बन गया नाइन्टी एट। तो C is the correct answer. आप मेरे चैनल को कर सकते हैं लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करिएगा। Thank you so much.